आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे Bajaj Finance के बारे में। एफआईआई की सेलिंग बढ़ती जा रही है, ये थोड़ी सी बुरी खबर लेके आए हैं आपके लिए। क्या होंगे technically support level Bajaj Finance के, इस वीडियो में डिस्कशन किया जाएगा। देखिए यहां पर Bajaj Finance एक अच्छा स्टॉक है, लॉन्ग टर्म की होल्डिंग के लिए बहुत बढ़िया स्टॉक है। जैसे अगर आप फिनटेक कंपनीज में निवेश करना चाहते हैं तो Bajaj Finance एक उनमें से है। बट ये गिरा क्यों है? देखिए इसकी एक रिपोर्ट पब्लिश की गई थी जिसके अकॉर्डिंगली सीएलएसए ने इसको सेल रेटिंग दी है और टारगेट प्राइस छह हजार रुपए बताया है। यहां पर कहा है कि मीडियम टर्म अनएक्सपेक्टेड लॉस रहेगा कस्टमर बेस में भी और डिमांड का वॉल्यूम भी कम होगा। तो इस खबर के चलते हुए एफआईआई को तो मौका चाहिए। यहां पर ओमिक्रॉन ओमिक्रॉन की वजह से एफआईआई सेल मोड में है और यूएस डॉलर टू आईएनआर इसका एविडेंस है। देखिए चौहत्तर रुपए से छिहत्तर रुपए ऑल टाइम हाई पहुंच गया है यूएस डॉलर अब, और इसकी वजह से स्टॉक मार्केट में मच गया कोहराम। आज करीब ढाई परसेंट के आसपास स्टॉक मार्केट गिरा हुआ है ओवरऑल, और बजाज ये फाइनेंस करीब छह परसेंट। दोस्तों छोटे और इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाते हैं, चाहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Bajaj Finance का स्टॉक क्रैश होने का प्राइमरी रीजन एफआईआई सेलिंग और साथ साथ में ओमिक्रॉन की वजह से स्टॉक मार्केट का क्रैश और उसका इंडिविजुअल रिपोर्ट है। अब लेवल क्या होंगे बाय करने के लिए टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से हम बता सकते हैं। आइए चलकर देखते हैं इस ओमिक्रॉन का एफआईआई सेलिंग का इंपैक्ट क्या है। ये नहीं है कि एफआईआई यहां पर सिर्फ Bajaj Finance को ही सेल कर रहे हैं। अगर आप कोई भी फाइनेंस सेक्टर देखेंगे इसका स्टॉक तो उसमें सेलिंग चल रही है बड़े तकड़े लेवल से। देखिए कल 6900 के लेवल से 6500, 400 रुपए सीधे एकदम फ्लैट गायब हो गए हैं Bajaj Finance के सर से। अगर वॉल्यूम देखेंगे आज वॉल्यूम भी काफी तकड़े के साथ है, करीब 8 लाख शेयर ऑलरेडी हैंड एक्सचेंज में 50% की डिलीवरी है, तो काफी हैवी डिलीवरी के साथ ये बिकवाली चल रही है। एक बार फेल अटेम्प्ट किया था, ऊपर तक नहीं जा पाया बुलिंजर बैंड के। अब बुलिंजर बैंड के नीचे के हिस्से में बैंडविड्थ 12 है, इसका मतलब अभी और नीचे गिर सकता है। और देखिए बैंड का रुख क्लियर कट नीचे की तरफ को हो चुका है, तो थोड़ा करेक्टिव बोर्ड में है। एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर काफी सेल सिग्नल जनरेट हुआ है। मैकडी ने भी इसको सेल सिग्नल बना के रखा हुआ है अपने लेवल के रेफरेंस में, तो थोड़ा सावधान रहिएगा दोस्तों, हो सकता है 6500 का लेवल ही इसको बचा पाए। यहां पर जो सबसे पहला लेवल है 6070 के आसपास हमारे हिसाब से एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रहेगा। 6070 से 6100 के बीच में आप चाहें तो यहां पर खरीद सकते हैं। आज पॉइजन क्रॉसओवर कंप्लीट हो चुका है, तो यहां पर अभी और करेक्टिव मोड रहेगा। 6000 के आसपास से पहले, 6100 से पहले खरीदने की कोशिश मत कीजिएगा इस स्टॉक को। ये आपको अपने चैनल के दर्शकों को थोड़ी मदद की तरह से सलाह दे रहे हैं। यहां पर सुपर ट्रेंड का लेवल नीचे की तरफ को है और आरएसआई 33 के आसपास है। अभी शायद एक दो दिन में ओवरसोल्ड जोन में हो जाएगा, तो थोड़ा ध्यान रखिए, यहां पर सेल नहीं करना है, हो सकता है एक डेड कैट बाउंस भी एक्सपेक्टेड हो। गुड लेवल्स जो हमने बताए हैं वहीं पर इन्वेस्ट कीजिएगा इसको। स्टॉक अच्छा है बट आपको राइट पैसे पर खरीदना है, नहीं हर लेवल पर हर स्टॉक खरीदने के लिए नहीं होता। चैनल का प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।